सतगुरु के साजे निवासी प्यारे साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. साध संगत जी, सबसे पहले सतगुरु माता जी का शुक्राना करते हैं, जिनकी अपार कृपा से हम सब ये रहमतों का आनंद ले रहे हैं। हम ये जीवन का सफ़र तय कर रहे हैं। सच्चे पातशाह के आशीर्वाद से दासी आप जी के चरणों में एक महात्मा के विचार रखने जा रही है कि किस तरह ये महात्मा ने हमें अपने विचारों द्वारा समझाया। कहने लगे, कुछ दिन पहले जब दास टीवी देख रहा था तो उसमें एक प्रोग्राम आ रहा था नेशनल जियोग्राफी चैनल पर कि हम दुनिया में इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स या कोई भी उपकरण इस्तेमाल करते हैं, यूज करते हैं, तो वो चीज़ कैसे बनी है। हम अपनी गाड़ियों में एक डिवाइस लगाते हैं, जीपीएस या नेविगेटर लगाते हैं, उसके ऊपर वो प्रोग्राम दिखा रहे हैं, रहे थे, उसके ऊपर वो प्रोग्राम दिखा रहे थे कि कैसे वो बना है, उपग्रह के साथ जुड़कर किस तरह देशांतर अक्षांश निकालकर आपकी सही स्थिति पता लगती है और जो भी एड्रेस आप उसमें डालते हो बिना किसी प्रॉब्लम के आप अपनी मंजिल के ऊपर पहुंच जाते हो। जहां पर आपने पहुंचना होता है वहां आप जीपीएस या नेविगेटर के थ्रू पहुंच जाते हो। जब वह प्रोग्राम ख़त्म हुआ तो दास अपने जीवन के बारे में सोचने लगा कि सही मायनों में हमारा जीवन तब शुरू हुआ था जब हम सतगुरु बाबा जी के दर पर आए, जब हम सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज के दर पर आए और हमने यह ज्ञान प्राप्त किया था। इस सफ़र के ऊपर हमारी शुरुआत यह थी जब हमने हजूर से प्रण किया था, जो पांच प्रण हमने लिए थे, जो प्रभु परमात्मा के दर्शन किए थे, तो हमने प्रण किया था कि हम ऐसे जीवन जिएंगे कि आज के बाद, इस क्षण के बाद तो वहाँ भी हमारी लाइफ के उस जीपीएस, उस नेविगेटर ने हमारी सारी प्लांटिंग कर दी थी। लाइफ की आज हमने लाइफ की प्लांटिंग कर दी थी। आज हमने यहाँ से शुरू किया है और मुझे पता है कि आपकी ज़िंदगी कहाँ ख़त्म होगी। बाकी हमारी जिम्मेदारी है कि हम कितना विश्वास उस जीपीएस पर, उस नेविगेटर के ऊपर करते हैं और निकल जाते हैं घूमने के लिए। कोई परवाह नहीं करते कि हम कहीं खो जाएंगे, क्योंकि हर समय एक आवाज़ आती है कि आप गलत मुड़ गए हो, यहाँ से यू टर्न करो, बाएं मुड़ो, दाएं मुड़ो और वापस उसी सही रास्ते पर आ जाओ।
जीवन में सही रास्ते पर हमें हजूर बाबा जी ने डाला था, पर हमारी मनमत, हमारी मनमर्जी, हमारे फैसले कि हमेशा उस लाइन, उस रास्ते से हम बहुत दूर होते चले जाते हैं और इस दुनिया में हम खो जाते हैं। नेविगेटर गाड़ी में है और जब हम खो जाते हैं तो आवाज़ आती है कि यहाँ से मुड़ो, तुम अपना रास्ता छोड़ रहे हो, और एकदम हम डर जाते हैं कि यहाँ से कौन हमें बचाएगा, यहाँ तो मैं किसी को जानता नहीं हूँ, यहाँ न ही मैं इस क्षेत्र को पहचानता हूँ। और जल्दी से जैसे भी वो निर्देश आती हैं उसको अनुसरण करके वापस उसी रास्ते पर आ जाते हैं और फिर हमें सेटिस्फैक्शन होती है, फिर हमें संतुष्टि होती है कि अब हम सही रास्ते पर चले हैं। यहाँ दास को भी इतने साल हो गए संगत में आए हुए, सतगुरु बाबा जी के वचन सुनने को मिले हैं, डायरेक्शन मिला है, मार्गदर्शन मिला है, पर्सनल टाइम भी इतना मिला है कि मेरे कान भी बंद हो गए हैं। बाबा जी मेरे को बता रहे हैं कि यह रास्ता आपके लिए गलत है, आप खो जाओगे, यह गुरसिक्खी का, भक्ति का मार्ग नहीं है, आप बहुत दूर पहुंच जाओगे। ये कहते हैं कि कृपा करके वापस सही रास्ते पर आ जाओ, लाइफ में वो मोड़ दे दो ताकि आप उस स्थान के ऊपर आ जाओ, और बाकी फिर मैं करता हूँ। कभी-कभी हम मानते हैं, कभी-कभी हम नहीं मानते, पर इनकी बख्शिश ख़त्म नहीं होती। उस रास्ते के अंदर एक मोड़ डालते हैं कि चलो यह गलत जा रहा है, गलत जाए जा रहा है, पर मेरा भी कोई फ़र्ज है कि मैं यहाँ मोड़ देकर वो ही रास्ता यहाँ इस स्थान पर वो खड़ा हो जाएगा मेरा गुरसिख। पर बार-बार यह गलती हमारे से होती रहती है और सब कहते हैं हम तो इंसान हैं, हमारा हक बनता है गलती करने का। साध संगत जी, हम जितने भी हैं, जिन्होंने भी गुरु का ज्ञान प्राप्त किया है, हम इंसान नहीं हैं, हम गुरसिख हैं, सतगुरु के गुरसिख हैं। हमारा फर्ज बनता है कि जो सतगुरु बोले वो हम करें, जो सतगुरु कहे वो हम करें। उसके अलावा ना कुछ सोचना है, ना कुछ करना है, ना कुछ सुजेशन देना है कि बाबा जी आपकी बात तो बिल्कुल ठीक है, मगर अगर मैं ऐसे करूं तभी तो वो मिल सकता है। तो बाबा जी फिर आराम से कहते हैं कि चलो आप फिर कर लो जो आपने करना है। और कुछ साल बाद फिर वापस हम इनके चरणों में पहुंच जाते हैं और कह देते हैं बाबा जी माफ़ कर देना, मैंने आपकी बात नहीं मानी, ठोकरें खाई, ये हुआ मेरे साथ, मैं बर्बाद हो गया। फिर सतगुरु बाबा जी कहते हैं चलो ठीक है, अभी से ठीक हो जाएगा। हम मुश्किल रास्ते पर चलना सीखते हैं, जबकि सतगुरु तो हमें आसान रास्ते पर चलना सिखाना चाहते हैं। कब वो दिन आएगा कि यहाँ बैठकर हम अपने सतगुरु के सामने बैठकर हम अपना सिर ऊंचा कर सकें और कह सकते हैं कि सच्चे पातशाह जैसे आप चाहते हो, जैसे आप करते हो, वैसे मैं जीवन जी रहा हूँ। कब आएगा वो दिन? मैं भी सोचता हूँ, कभी जब बाबा जी के साथ बैठता हूँ, सोचता हूँ, चर्चा करता हूँ, मैं भी सोचता हूँ कि बाबा जी की आउटलुक या फीलिंग क्या होती है कि इतना समय इतनी कुर्बानियाँ देकर सतगुरु बाबा जी ने हमें एक स्थान के ऊपर खड़ा किया, ज्ञान देकर सच्चाई के ऊपर कि ये जो आप सोच रहे हो ये आपकी पहचान है। ये भौतिक शरीर, ये फिजिकल बॉडी, यह केवल फिजिकल ट्रूथ है। असल में आपकी जो आइडेंटिटी पहचान है वो है आपकी आत्मा। यह जो आपका भौतिक शरीर फिजिकल बॉडी आपको मिली है, ये फिजिकल, ये केवल फिजिकल ट्रूथ है। असल में आपकी जो आइडेंटिटी है, आइडेंटिटी है, पहचान है, वो आपकी आत्मा है। आध्यात्मिकता जो आपके अंदर है, मैंने भी कई बार सुना था, पर मुझे रियलाइजेशन तब हुई जब एक बार लंदन में, और मैंने कईयों के साथ इसे शेयर भी किया। बाबा जी ने जब लंदन से वापस जा रहे थे दिल्ली, तो वहाँ फरमाया था कि एक गुरसिख, जब सतगुरु बाबा जी लंदन से वापस दिल्ली जा रहे थे तो बाबा जी ने वहाँ फरमाया था कि एक गुरसिख एक भगत को अपने शरीर से ऊपर उठकर भक्ति करनी चाहिए। हम तो हैरान रह गए कि सतगुरु बाबा जी ने क्या बोला, समझ नहीं आई थी कि सतगुरु बाबा जी क्या कहना चाह रहे हैं। सत्संग के बाद मैं ज्ञानी जी के साथ बैठ गया, थोड़ी देर के लिए मैं ज्ञानी जी के साथ बैठ गया। ज्ञानी जी बिल्कुल चुप बैठे थे। सामान्यतया वे सत्संग के बाद सबके साथ मिक्स होते हैं, बात करते हैं, प्रोत्साहन देते हैं, लेकिन उस समय वो बिल्कुल चुप बैठे थे। मैंने अवसर देखा तो मैंने ज्ञानी जी से पूछा, ज्ञानी जी बाबा जी ने आज कोई बात की और वो मुझे पूरी तरह से समझ नहीं आई, आप कृपा करके मुझे समझाइए। बाबा जी तो कहते हैं कि आपने दुनिया के अंदर रहना है, आपने दुनिया के अंदर रहना है। और अभी आप और अभी बाबा जी कह रहे हैं कि शरीर से ऊपर उठकर भक्ति करो। तो ज्ञानी जी ने कहा कि शरीर के साथ आप देखो कि क्या-क्या जुड़ा है, health, family, work, responsibility, society, everything, यानी कि स्वास्थ्य, परिवार, कार्य, जिम्मेदारियां, समाज, हर चीज़ जिसमें बदलाव आता है, चेंजेज आता है, खुशी भी आती है, गम भी आता है। इंसान ऊपर उठता है और नीचे दोबारा गिर जाता है, उसमें कोई स्थिरता नहीं आती। अगर उसके जीवन में कोई स्थिरता नहीं आती, कारण कि वह जिस वातावरण में रह रहा है तो उस वातावरण से, उस एटमॉस्फेयर से उसको निकलना चाहिए। ज्ञानी जी ने दोबारा बोला कि जैसे आप देखो एक आदमी जिसको तैरना नहीं आता, अगर वह गिर जाता है या पानी में तो तकलीफ उठाता है, क्योंकि वह वातावरण उसके लिए ठीक नहीं है। कोशिश करता है कोशिश करता है कि मैं इस वातावरण से बाहर निकलूं तो मैं ठीक हो जाऊंगा। कहते हैं कि सतगुरु बाबा जी भी हमें यही समझा रहे हैं कि जब ज्ञान दिया था तब हमें समझाया था और हमने वो वादा किया था, हमने सिद्धांत रूप में स्वीकार किया था कि मैं शरीर नहीं हूँ, मैं मन नहीं हूँ, मैं भौतिक संपदा नहीं हूँ, मैं आत्मा हूँ और मैं प्रण लेता हूँ, मैं वादा करता हूँ कि इसी नज़र से मैं अपना जीवन जीऊँगा। पर वो समय तो बदल गया। जब भी आते हैं सामने, जब भी पूछते हैं हमारे अपने बारे, परिवार के बारे, व्यापार के बारे, हाँ ठीक है, हमने यही वो बातें करनी है। पर इस कल्याण यात्रा में अक्टूबर में जब दास गया था हजूर के साथ, वहाँ भी ऐसे नमस्कार की लाइन लगी थी और जो भी आ रहा था ये मांग रहा था, ये पूछ रहा था और बाबा जी ने बड़े ही आराम से जैसे अपने आप से बात कर रहे थे और यही बोला कि ये तो शरीरों में अभी भी पड़े हैं। मैंने पूछा कि ये क्या बात है? बाबा जी ने बोला कि जब कोई इस प्रभु के बारे, भक्ति के बारे, शांति और आनंद के बारे में मुझसे पूछेगा, स्वाभाविक रूप से वो चीज़ देने के लिए मैं इनको इस भौतिकवाद से निकालूंगा, तभी वो चीज़ें इनको प्राप्त होंगी। और यही बोल रहे हैं हमारे मुर्शद हमको कि आप मांगो, निरंकार को मांगो, भक्ति को मांगो, ज्ञान की समझ को मांगो, आनंद को मांगो, देखो फिर आपकी ज़िंदगी कैसे ठीक हो जाती है। पर हम डर के मारे कहते हैं कि नहीं नहीं, ये तो सिर्फ बातें हैं। हम कहते हैं कि मेरी ज़िंदगी पहले ठीक होगी तभी मैं गुरसिक्की की तरफ, भक्ति की तरफ बढ़ूंगा। गलत बात है। यह बाबा जी इसी स्टेज के ऊपर हमेशा उदाहरण देते कि जो नेगेटिविटी, जो गलत सोच है, वो तो ऐसी होनी चाहिए कि किसी ने आपको कुछ बोला तो वह ऐसी होनी चाहिए जैसे पानी के ऊपर लकीर होती है, और जो गुरु कहता है वह ऐसे होनी चाहिए जैसे पत्थर के ऊपर लकीर होती है। आज हमारी हालत यह हो गई है कि जो सतगुरु कह रहे हैं हमारे को वो है पानी के ऊपर लकीर, और जो हम सोच रहे हैं वो हमारी नेगेटिविटी, वो है पत्थर के ऊपर लकीर। बख्शनहार हमारे सामने बैठा है, पता नहीं इतना इमोशनल होकर दास बोल रहा है। मैंने भी देखा है, मैंने भी सुना है, अपने जीवन में फील किया है। छोटी सी उम्र है दास की, एक बार आप इनके साथ खड़े हो जाओ, एक बार आप इनके बनकर तो देखो, देखो ये आपको कहाँ से कहाँ लेकर जाते हैं। छोड़ दो अपनी नफ़रतें, छोड़ो तंगदिलियाँ, प्यार करो, इनसे प्यार करो, सबसे प्यार करो, ज्ञान को अंडरस्टैंड करो, यानी कि ज्ञान को समझो और देखो कि आपकी ज़िंदगी कैसे बदलती है। मेरी ज़िंदगी खुद बदली है। चलो मैं पूर्ण नहीं हूँ, मैं भी ऐसे संत नहीं हूँ, पर मैं कोशिश कर रहा हूँ गलतियों को ख़त्म करने के लिए, घटाने के लिए। इनको भी पता है कि चलो हम सबको कोशिश करनी है। जहाँ ज़्यादा कोशिश होती है, जहाँ प्योरिटी होती है, पवित्रता होती है, जहाँ अंदर से वो हमारा दिल बोलता है कि हाँ मैंने यह करना है, तो ये बिल्कुल वहाँ खड़ा होता है। खड़े होकर हाथ पकड़कर आपको लेकर जाता है। हजूर हम सबको, हम सब आपके सामने बैठे हैं और सच्चे दिल से सतगुरु माता जी, हम सच्चे दिल से, मन से, आत्मा से यही मांगते हैं, सच्चे पातशाह आप सभी के ऊपर कृपा करना, हमारे ऊपर भक्ति का दान, जो सही मायनों में भक्ति का दान है, वो हमारी झोली में डाल देना और कृपा करना कि हम आपके साथ खड़े हो जाएं। और अपने हृदय के भाव प्रकट करने के लिए कवि की यह प्रेरणादायक पंक्तियां भी याद आ रही हैं। तेरी अख दी सीप दा एक मोती जे गुरु चरणां च डुल जाए, इस दी रहमत दा सब सागर तेरे एक मोती नाल तुल जाए। सच्चे पातशाह आप जी ने जिस तरह सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज जिस तरह आप जी ने अपनी छत्र छाया में हमें रखा हुआ है, इसी तरह ताउम्र अंतिम श्वासों तक आप जी अपने चरणों में रखना, अपना मेहर भरा हाथ रखना, अपनी मेहर भरी नज़र रखना। तेरी नज़र सुवल्ली होवे, घर सुखां दे डेरे ने। सच्चे पातशाह जब आपकी नज़र सुवल्ली हो जाती है तो घर स्वर्ग बन जाते हैं, घर में सुख सागर बन जाता है, सुख आ जाते हैं। और सुख किते ना मिलते जी, सुख मिलते गुरु दी शरणी। सुख कहीं पर नहीं मिलते, सुख सतगुरु के चरणों में मिल जाते हैं। इसलिए हम जब भी मांगे सतगुरु के चरणों से भक्ति मांगे, भक्ति दे दो सभी को बख्शनहार माता जी, हम सब बैठे हैं झोलियाँ पसार माता जी। जिसने भक्ति की मांगी दाता दात आपसे, सारे सुख पाएगा वह दिन रात आपसे। कर दो कर दो भक्तों पर उपकार माता जी। सच्चे पातशाह हमें भक्ति का दान देना। हम जब भक्ति मांगते हैं तो सारे सुख अपने आप ही मिलते चले जाते हैं। जो जो आप जी को हमारे लिए सुखदाई लगता है आप जी करते हो, बस हम आप जी का शुक्राना करते रहे। हर बार हम शुक्राना ही करें। कहते हैं शिकवे से शुक्राने की ओर, हम कभी भी शिकवे शिकायत ना करें, हम शुक्राना ही करते रहें। शुक्राना शुक्राना सतगुर दा शुक्राना, पल पल करिए, करते रहिए, लभते रहिए बहाना। जब हमें सही मायनों में शुक्राना करना आ गया तो किसी भी चीज़ की कमी नहीं जीवन में आएगी। हर हाल में दाता का जो शुक्र मनाते हैं उनके घर खुशियों की होती बरसाते हैं। जो हर हाल में सतगुरु का शुक्राना करते हैं उनके घर में खुशियाँ आती हैं, उनके घर स्वर्ग बन जाते हैं, मंदिर बन जाते हैं, पूजा स्थल बन जाते हैं, वो घर पूजने लायक हो जाते हैं और उस घर में जो मेंबर रहते हैं वो भी पूजने योग्य हो जाते हैं। उनकी भी हर जगह जय जयकार होती है, हर जगह सत्कार होता है, हर जगह पूजा होती है। सच्चे पातशाह बोलां दे नक्शियां ते अमलां दा रंग भर दे, जीवन गुजारा तेरे संतां तो डरते डरते। जो भी बोल बोले जा रहे हैं इनको हम अमल में भी लाएं और अपना जीवन सुखी बनाएं, स्वर्ग बनाएं, अपना लोक सुखी परलोक सुहेला करें। और दासी सभी के भले की कामना के लिए सिमरन करवाएगी। सभी ने मिलकर सिमरन में सहयोग देना है। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। बोलिए Satguru mata Sudiksha Savinder Hardev ji maharaj की जय। निरंकारी राज माता गुरु वचन अवतार की जय। साध संगत जी प्रेम से कहना Dhan nirankar ji.